नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है हमारे YouTube channel agriculture KS पे और मैं हूं किसान मित्र KS मीना। भाइयों, आज हम एक ऐसे ट्रैक्टर का रिव्यू करने जा रहे हैं जो कि उन्नीस से और आज तक किसानों के दिलों पर राज करता आ रहा है। इसी ट्रैक्टर के कारण महिंद्रा नंबर वन कंपनी बनी है इंडिया के अंदर। तो भाइयों, महिंद्रा ने उन्नीस में बी दो सौ पचहत्तर निकाला था सबसे पहला ट्रैक्टर, आज भी मार्केट में इसका दबदबा जारी है। चलिए अब देख लेते हैं कि समय के साथ साथ महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर के अंदर क्या क्या चेंजेस किए हैं किसानों की ज़रूरत के हिसाब से। तो सामने इसमें आपको सबसे पहले 80 किलो का बम्पर मिल जाएगा और यहाँ ऊपर इसमें आपको महिंद्रा का लोगो मिल जाएगा क्रोम फिनिशिंग के साथ। और यहीं इसकी जाली कुछ इस प्रकार बनाई है जिससे कि इस ट्रैक्टर की लुक के साथ साथ इंजन को भी अच्छे से हवा मिल सके। और भाई लाइटों की बात करें तो भाई इसके अंदर आपको हेलोजन बल्ब के साथ ही हेडलाइट मिलती है। तो भाई इसके फ्रंट एक्सल की बात करें तो भाई इसके अंदर आपको बो टाइप का मुड़ा हुआ एक्सल मिल जाएगा जिससे कि इस ट्रैक्टर की टर्निंग रेडियस भी काफ़ी अच्छी हो जाती है। भाई अगर बात करें इस ट्रैक्टर की पावर स्टेयरिंग के बारे में, इसके अंदर Mahindra double acting power steering ही ऑफर करता है। महिंद्रा हर मॉडल में डबल एक्टिंग ही पावर स्टेयरिंग ऑफर करता है। भैया इसमें आपको डबल डबल टेंडम पंप मिल जाएंगे जो कि एक पावर स्टेयरिंग का है तो दूसरा हाइड्रोलिक लिफ्ट का है। सेपरेट डबल डबल पंप होने के कारण भाई इसकी हाइड्रोलिक लिफ्ट सेंसिंग भी काफ़ी बेस्ट तरीके से वर्क करती है। और यहाँ पर इसमें आपको ऑयल इंजन फिल्टर की पोजीशन यहाँ पर मिल जाएगी और यहाँ साइड में ही आपको इसमें बैटरी बॉक्स मिल जाएगा। और इसमें हाइड्रोलिक फ़िल्टर काफ़ी बड़ी साइज़ का दिया है जिससे कि इसको अच्छे से फिल्टरेशन ऑयल करके इसकी हाइड्रोलिक क्षमता और भी बेस्ट हो जाती है। और यहाँ पर इसमें आपको ऑयल वाश टाइप का थ्री स्टेज प्री क्लीनर के साथ इसमें आपको एयर क्लीनर ऑफर करता है महिंद्रा। और ये इसका साइलेंसर है कुछ इस प्रकार। और यहाँ पर इसमें आपको नीचे यहाँ भूमिपुत्रा की ब्रांडिंग मिल जाएगी। यह ट्रैक्टर भूमिपुत्रा सीरीज का है। चलिए अब मैं आपको दिखा देता हूँ इस ट्रैक्टर का ग्राउंड क्लियरेंस कि कितना क्या ज़मीन से ऊंचा है। ठीक है जी, ज़मीन से महिंद्रा ने काफ़ी, महिंद्रा के तो वैसे ही हर ट्रैक्टर ऊंचे ही आते हैं ज़मीन से, काफ़ी अच्छी इसका ग्राउंड क्लियरेंस है। ये देखो भाई ज़मीन से काफ़ी ऊंचा है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के फ्रंट टायर साइज के बारे में। तो भाई महिंद्रा इसके अंदर किस साइज़ का टायर डाल के देती है, तो भाई इसके अंदर आपको छः सोलह का ही टायर ऑफर करती है महिंद्रा। ट्रस्टेड ब्रांड गुडियर का डाल के देती है। इस ट्रैक्टर के अंदर आपको काफ़ी बड़ी साइज़ का रेजिगेटर मिल जाएगा जिससे कि ट्रैक्टर वाटर कूलिंग सिस्टम के साथ अच्छे से वर्क कर सके। और इसमें आपको सिंगल डीजल फिल्टर की पोजीशन यहाँ पर मिल जाती है। और इसके ट्रैक्टर के अंदर पंप भाई माइको का ही three cylinder inline pump offer करता है महिंद्रा। और इसमें आपको दो किलो वाट तक की सेल्फ स्टार्टर मोटर मिल जाती है जो कि ट्रैक्टर को काफ़ी आसानी से स्टार्ट कर देती है। महिंद्रा ही एक ऐसी कंपनी है इंडियन मार्केट के अंदर जो कि छः वर्ष की वारंटी देती है। और यहाँ पर इसमें आपको साइड में स्टिकर लगा के देती है नए ज़माने का, काफ़ी खूबसूरत लगता है। इसमें आपको ब्लैक एंड सिल्वर में आपको यहाँ पर mahindra 275 D I T U XP plus की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। और इसके मडगार्ड के अंदर ही आपको यहाँ पर इंडिकेशन लाइट मिल जाएगी जो कि हेलोजन बल्ब के साथ ही आती है। और इसके मडगार्ड पे आपको तीन तीन जगह बार सपोर्ट वाला heavy duty passenger grip handle मिल जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके रियर टायर साइज के बारे में। तो भाई इसके अंदर गुडियर का तेरह छः अट्ठाईस का ही टायर ऑफर करती है महिंद्रा। चलिए अब मैं आपको इस ट्रैक्टर के पीछे की ओर लेकर चलता हूँ।
पीछे यहाँ मडगार्ड पे ही आपको इसमें brake and brake and indication light मिल जाती है हेलोजन बल्ब के साथ ही। वहीं अगर बात करें इस ट्रैक्टर के रियर एक्सल के बारे में तो भाई इसके अंदर आपको straight type double inboard bull and pinion reduction वाला इसमें आपको रियर एक्सल मिलता है, जो कि किसान भाइयों जीरो मेंटेनेंस के साथ काफ़ी लॉन्ग लाइफ तक चलता है, जो कि ट्रैवल वगैरह के लिए काफ़ी बेस्ट माना जाता है। और वहीं इसकी हिच भी कंपनी ने काफ़ी हैवी और मजबूत बनाई है, काफ़ी एडजस्टेबल है, अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। और वहीं बात करें इसकी पीटीओ पावर की तो भाई इसमें आपको चौंतीस एचपी की तगड़ी पीटीओ पावर मिलती है और इसमें आपको यहाँ पर सिंगल बल्ब कंपनी ऑफर करती है। इसके टॉपलिंग के अंदर आपको सिंगल पॉइंट ही मिलता है, लेकिन उसको टॉपलिंग कैरी करने के लिए हुक भी ऑफर करती है कंपनी। वहीं इसको अगर बात करें इसकी लिफ्ट कैपेसिटी के बारे में तो भाई इसके अंदर आपको चौदह सौ अस्सी किलोग्राम की तगड़ी लिफ्ट कैपेसिटी मिलती है और यहाँ पर इसकी मडगार्ड पे बैक लाइट मिल जाती है गोला टाइप में, ये भी आपको हेलोजन बल्ब के साथ ही मिलती है। और यहाँ पर आपको रिफ्लेक्सर प्लेट मिल जाती है और दो लीटर तक का वाटर का होल्डर भी कंपनी ऑफर करती है, किसान भाई पानी वगैरह रख सकते हैं उसमें। और यहाँ पर इसमें आपको एफ एफ सी दिखाता हूँ मैं आपकी इस ट्रैक्टर की। तो भाई ये लेटेस्ट मॉडल दो हज़ार तेईस मॉडल ही है। इसमें आपको एफ एफ सी किलोवाट के हिसाब से दो सौ तिरपन पॉइंट फाइव किलोवाट पर आवर्स के हिसाब से इसमें आपको एफ एफ सी मिल जाती है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के इंजन के बारे में। तो इसके अंदर आपको थ्री सिलेंडर उनतालीस एच पी का दो हज़ार अड़तालीस सी सी का नॉन टर्बो तगड़ा इंजन मिलता है, जो कि किसान भाइयों इक्कीस सौ इंजन रेटेड आर पी एम पर वर्क करके एक सौ पैंतीस न्यूटन मीटर का टॉर्क निकालता है। ऊपर चढ़ने के लिए इसमें आपको फुट स्टेपर मिल जाता है और उसकी सीट भी काफ़ी आरामदायक और एडजस्टेबल है, ऊपर नीचे आगे पीछे अपनी ज़रूरत के हिसाब से कर सकते हैं। इसका कुशन भी काफ़ी आरामदायक बनाया है कंपनी ने लगाया है। और वहीं इसके सामने एक विजिबिलिटी कुछ इस प्रकार है, ठीक है जी। और साइड में ही मिरर दिया है पीछे का व्यू देखने के लिए। और अगर बात करें इसके टैंक की फ्यूल कैपेसिटी के बारे में तो भाई इसके अंदर आपको 50 लीटर का बड़ा फ्यूल टैंक मिल जाता है की लॉक सिस्टम के साथ। यहाँ पर मीटर कंसोल में आपको एनालॉग और डिजिटल का कॉम्बो मिल जाता है और थ्री स्पोक आपको स्टेयरिंग मिलती है और साइड में यहाँ पर इसमें आपको हैंड रेस मिल जाती है। यहाँ पर हेडलाइट के स्विच मिल जाते हैं और यहाँ पर इसमें आपको 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है मोबाइल चार्ज करने के लिए। और यहाँ पर इसमें आपको engine stop cut off lever मिल जाता है। वहीं अगर बात करें इस ट्रैक्टर के ब्रेक टाइप के बारे में तो भाई इसके अंदर आपको फुल्ली तेल में डूबे हुए ऑयल ब्रेक ही कंपनी ऑफर करती है। इस ट्रैक्टर के अंदर आपको डुअल और सिंगल क्लच का ऑप्शन मिल जाता है। यह ट्रैक्टर भाइयों कांस्टेंट मेस गियरबॉक्स के साथ ही आता है। इसमें आपको सेंटर में ही गियर लीवर मिल जाता है। आपको इसमें एक दो तीन चार और रिवर्स स्पीड इस साइड मिल जाए इसमें मिल जाती है और हाई लो यहाँ पर मिल जाता है। तो भाई इस ट्रैक्टर के अंदर आपको आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स मिलती हैं। यहाँ पर आपको पीटीओ लीवर मिल जाता है जो कि किसान भाई काफ़ी आसानी से इसको ऑपरेट कर सकते हैं। इसमें आपको सी आर पी टी ओ का भी ऑप्शन मिल जाता है।
और भाई यही सीट के पास में ही आपको डेप्थ एंड पोजीशन लीवर मिल जाती हैं, जो कि किसान भाई काफ़ी आसानी से इसको ऑपरेट कर सकते हैं, अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं और इसको ऑपरेट कर सकते हैं। और उसी के पास में यहाँ पीछे नीचे पार्किंग ब्रेक मिल जाता है, जो कि किसान भाई काफ़ी आसानी से इसको एंगेज और डिसएंगेज कर सकते हैं। और भाई यहाँ पर इस साइड आपको लोहे का टूल बॉक्स ऑफर करती है कंपनी, इसमें किसान भाई अपने पाना वगैरह रख सकते। चलिए अब बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर की प्राइस के बारे में। तो हमारे यहाँ यह ट्रैक्टर की कीमत छः लाख तीस हज़ार से छः लाख पचास हज़ार है। किसान भाई वीडियो यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जय जवान जय।